अच्छे गुण एक आवश्यक विषय। वाणीपीडिया से अच्छे गुणों का मतलब है कि हम भगवान के अभिन्न अंग हैं, इसलिए भगवान अच्छे हैं, इसलिए हम भी अच्छे हैं। अन्यथा मैं भगवान का अभिन्न अंग कैसे हो सकता हूँ? यदि ईश्वर सोना है तो मैं भी सोना हूँ, तो मैं क्यों लोहा बनूं? मैं लोहा नहीं हूँ, लेकिन मैली चीजों से ढंका हुआ हूँ। मैं लोहे जैसा दिखता हूँ। यही स्थिति है। असल में मैं लोहा नहीं हूँ, मैं सोना हूँ, क्योंकि मैं भगवान का अंश हूँ। यदि ईश्वर अच्छा है तो मैं भी अच्छा हूँ। इसलिए क्योंकि मैं भौतिक गंदी चीजों से ढका हुआ हूँ, इसलिए मैं सोने जैसा नहीं दिखता हूँ। तो ये परीक्षा है। जैसे ही आप ईश्वर के प्रति सचेत हो जाएंगे, आपके मूल सभी अच्छे गुण स्वतः ही प्रकट हो जाएंगे। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स गुड क्वालिटीज श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण। सच्चे ज्ञानी जानते हैं कि कैसे सब कुछ ब्रह्म परम सत्य से जुड़ा है। वे विनम्र, निश्चल, स्वच्छ, ब्राह्मणवादी और गुरुवार के प्रति श्रद्धालु हैं और उनमें कई अन्य अच्छे गुण हैं। प्रायः वे संन्यास ग्रहण कर लेते हैं और शुद्ध एवं पवित्र जीवन व्यतीत करते हैं। फिर भी अक्सर इन सन्यासियों में एक बड़ी गलती विकसित हो जाती है, वे स्वयं को भगवान मानते हैं। वे वैदिक वाक्यांश अहं ब्रह्मास्मि, मैं ब्रह्म हूँ के अर्थ की गलत व्याख्या करते हैं और इस प्रकार वे ब्रह्म के शुद्ध ज्ञान का एहसास नहीं कर सकते हैं। बुद्धि द्वारा त्याग, अध्याय दो दशमलव चार एक बद्धात्मा भौतिक संगति द्वारा पहले ही अपमानित हो चुकी है और फिर भी कलियुग में मनुष्य के अच्छे गुण निम्नतम स्तर तक गिर जाएंगे। कलियुग आने से पहले उन्हें घर छोड़ने की सलाह दी गई क्योंकि विदुर ने जो माहौल बनाया था, जीवन के तथ्यों पर उनके बहुमूल्य निर्देश तेजी से आने वाले युग के प्रभाव के कारण लुप्त हो जाएंगे। नरोत्तम बनना या सर्वोच्च भगवान श्री कृष्ण पर पूरी तरह से निर्भर होकर प्रथम श्रेणी का इंसान बनना किसी भी सामान्य व्यक्ति के लिए संभव नहीं है। श्रीमद् भागवत एक दशमलव एक तीन अट्ठाईस। जो वास्तव में धर्म ग्रंथों के सिद्धांतों का पालन करता है उसे भगवान का भक्त होना चाहिए, क्योंकि सभी शास्त्र हमें भगवान के आदेशों का पालन करने का निर्देश देते हैं। इसलिए साधु का अर्थ है शास्त्र के आदेशों का पालन करने वाला और भगवान का भक्त। ये सभी लक्षण एक भक्त में प्रमुख होते हैं। एक भक्त में देवताओं के सभी अच्छे गुण विकसित हो जाते हैं, जबकि एक गैर भक्त भले ही शैक्षणिक रूप से योग्य हो, उसके पास दिव्य अनुभूति के मानव के अनुसार कोई वास्तविक अच्छी योग्यता या अच्छे लक्षण नहीं होते हैं।
श्रीमद् भागवत तीन दशमलव दो पाँच इक्कीस। यद्यपि भगवान शिव में इतने सारे अच्छे गुण हैं और कोई भी बुरा गुण नहीं है, फिर भी आपने उन्हें बुरा मान लिया है और उनमें दोष ढूंढ लिया है। उसके अच्छे गुणों को बुरा मानने के कारण आप श्रेष्ठ आत्मा बनने की बजाय सबसे पतित बन गए हैं। मनुष्य दूसरों के गुणों की अच्छाइयों को स्वीकार करके महान आत्मा बन जाता है, लेकिन अनावश्यक रूप से दूसरों के अच्छे गुणों को बुरा मानने से आप पतित आत्मा में से सबसे निचले स्तर के बन गए हैं। श्रीमद् भागवतम चार दशमलव चार बारह। कृष्ण भावनामृत में लगा हुआ व्यक्ति भक्तिमय सेवा में कार्य करते हुए उन सभी अच्छे गुणों को विकसित कर सकता है जो आमतौर पर देवताओं में पाए जाते हैं। श्रीमद् भागवत के पांचवें स्कंद अठारहवें अध्याय श्लोक बारह में शुकदेव गोस्वामी द्वारा कहा गया है, मेरे प्रिय राजा, जो व्यक्ति कृष्ण में अटूट विश्वास रखते हैं और बिना किसी कपट के हैं, वे देवताओं के सभी अच्छे गुणों को विकसित कर सकते हैं। एक भक्त के उच्च श्रेणी की कृष्ण चेतना के कारण देवता भी उसके साथ रहना पसंद करते हैं और इसलिए ये समझा जा सकता है कि उसके शरीर के भीतर देवताओं के गुण विकसित हो गए हैं। भक्ति का अमृत अध्याय एक। एक व्यक्ति जो सार्थक शब्द बोल सकता है और पूरी विनम्रता और अच्छे गुणों के साथ बोल सकता है, उसे वादों के धारा प्रवाह कहा जाता है। श्रीमद् भागवत में कृष्ण के विनम्रतापूर्वक बोलने के संबंध में एक अच्छा कथन है। जब कृष्ण ने विनम्रतापूर्वक अपने पिता नंद महाराज से वर्षा देवता को बलि चढ़ाने की प्रथा बंद करने को कहा, तो गांव के एक चरवाहे की पत्नी इंद्र उन पर मोहित होगी। बाद में उन्होंने अपने दोस्तों से कृष्ण की बातचीत का वर्णन इस प्रकार किया, कृष्ण अपने पिता से इतनी विनम्रता और धीरे से बात कर रहे थे कि ऐसा लग रहा था जैसे वे वहां मौजूद सभी लोगों के कानों में अमृत डाल रहे हों। भक्ति का अमृत अध्याय इक्कीस। जो व्यक्ति कृष्ण भावना भावित नहीं है उसमें कोई अच्छे गुण नहीं होते। शैक्षणिक दृष्टि से भले ही वे उच्च शिक्षित हो, परंतु अपने क्रियाकलापों के वास्तविक क्षेत्र में वह पशुओं से भी नीचा देखा जा सकता है। यद्यपि कोई व्यक्ति शैक्षणिक रूप से उच्च शिक्षित है, फिर भी यदि वे मानसिक गतिविधियों के क्षेत्र से आगे नहीं जा सकता है, तो वह निश्चित रूप से केवल भौतिक गतिविधियां ही करेगा और इस प्रकार अशुद्ध रहेगा। भक्ति का अमृत अध्याय एक। अलग अलग जीव अलग अलग वेशभूषा में दिखाई देते हैं, लेकिन bhagavad gita के निर्देश के अनुसार एक विद्वान व्यक्ति सभी जीवों को समान रूप से देखता है। भक्ति के इस तरह के व्यवहार की परम भगवान द्वारा बहुत सराहना की जाती है। इसलिए कहा जाता है कि साधु व्यक्ति सदैव सहनशील और दयालु होता है, वह सबका मित्र होता है, कभी किसी का शत्रु नहीं होता और वह शांतिपूर्ण होता है। ये एक भक्त के कुछ अच्छे गुण हैं। श्रीमद् भागवत चार दशमलव एक एक तेरह।